हेलो स्टूडेंट्स, अब तक हम बात कर चुके हैं डिफरेंट टर्म्स जो यूज होंगी इस चैप्टर में उनके बारे में, और कैलकुलेटेड टर्म्स जो चैप्टर के कॉन्सेप्ट समझने में हमारे काम आती हैं उनसे रिलेटेड। ये हायर स्टडी में भी काम आने वाली चीज़ें हैं। आज हम बात करते हैं डिफरेंट इक्वेशन ऑफ मोशन की, जो इस चैप्टर से रिलेटेड न्यूमेरिकल में हमारे काम आएंगी। तो तीन बेसिक इक्वेशन हैं जो मोशन के लिए फॉलो होती हैं। आगे चल कर के हायर क्लासेस में इन्हीं इक्वेशन को हम डिफरेंट टर्म्स में डिवाइड कर देते हैं। मीन्स अगर सर्कुलर मोशन हो, एंगुलर मोमेंटम या फिर एंगुलर मोशन हो, एंगल बनाते हुए अगर कोई मोशन हो, तो ये इक्वेशन थोड़ा सा अलग टाइप ले लेती हैं। और ग्रेविटी के इफेक्ट में एक्सेलेरेशन जो है उसकी जगह हम जी ले लेते हैं यहाँ पे, यानी वहाँ पर ग्रेविटी का इफेक्ट शो होता है। तो सबसे पहले हम बेसिक समझ लेते हैं, यानी वेलोसिटी से, टाइम से और एक्सेलरेशन से रिलेटेड इक्वेशन हमारे पास। फर्स्ट इक्वेशन है इक्वेशन फॉर वेलोसिटी। मान लीजिए हमारे सामने एक ऐसा केस आ जाता है कि कोई एक ऑब्जर्वेशन हमने नोट की किसी टाइम टी के लिए और कहा गया कि बताइए फाइनल वेलोसिटी क्या होगी आफ्टर टाइम टी। तो उस केस में जो हमारे पास इक्वेशन होती है वो होती है v is equal to u plus a t. In terms का मैं मतलब बता देता हूँ। V यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी है जो हमें कैलकुलेट करने के लिए कहा जाता है। U यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी है, जब ऑब्जर्वेशन ली गई तब कितनी वेलोसिटी थी किसी भी ऑब्जेक्ट की। एक्सेलरेशन यहाँ पर वो टर्म है जो वेलोसिटी टाइम के साथ वेरी कर रही है, यहाँ पे वो रेशियो दी जाएगी किसी भी कैलकुलेशन में। टाइम यहाँ पर मेंशन किया जाएगा अगर ये क्वेश्चन इस तरह से आता है तो। तो टाइम भी बता दिया गया है, एक्सेलरेशन भी दे दी गई है, u अंदाजे से हम पता लगाएंगे। फॉर एग्जांपल अंदाज़ा क्यों कहा हमने, यहाँ पर केस आपको स्टडी करने पड़ेंगे। जैसे या तो वो कह सकता है कि शुरुआत में वेलोसिटी इतनी थी, या फिर केस हमें स्टडी करना पड़ेगा। केस कैसा, जैसे मैं किसी छत से किसी चीज़ को गिराता हूँ बिल्कुल स्टेशनरी, यानी आराम से बिल्कुल, तो उस केस में जो u की वैल्यू होगी वो जीरो अज्यूम करनी पड़ेगी हमें, क्योंकि शुरुआत में हमने कोई वेलोसिटी नहीं दी है। इस केस में इनिशियल वेलोसिटी हमारे पास जीरो होगी, अदरवाइज u की वैल्यू आपको दी जाएगी। जस्ट आपने पुट करनी है तभी टर्म्स और v की वैल्यू आप फाइंड कर लोगे। उसके बाद जो सेकंड इक्वेशन हमारे पास है वो है equation for position, time relation और सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन। ये कहता है जो पोजीशन हो रही है चेंज किसी भी ऑब्जेक्ट की, वो टाइम के साथ किस तरह से रिलेटेड है।
तो ये इक्वेशन बनती है U T plus half A T square. वही यूजुअल मीनिंग है सभी के, एस यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है ना कि डिस्टेंस, याद रखेंगे ये डिस्प्लेसमेंट है। यू यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी है, टी यहाँ पर टाइम है, प्लस हाफ ये कांस्टेंट है और ए यहाँ पर एक्सेलेरेशन है और टी स्क्वायर। टी स्क्वायर मतलब ये इस तरह की टर्म है जिसमें हम नॉन लीनियरिटी आ जाती है किसी भी ऑब्जर्वेशन में, यानी एकदम से वेरी करे जब टाइम के साथ एक साथ कोई भी टर्म या तो एकदम से इंक्रीज हो जाए या एकदम से डिक्रीज हो जाए तो पावर जो है स्क्वायर में चली जाती है in case of this equation. यहाँ पर जो सेकंड टर्म है वो हमारा एकदम इंक्रीज या एकदम डिक्रीज को फॉलो कर रही है। तो डिस्प्लेसमेंट के लिए इक्वेशन बनती है हमारे पास U T plus half A T square. सभी टर्म का मतलब वही है, बस आपने पुट करना है और फाइंड आउट कर लेना है। उसके बाद इक्वेशन नंबर थ्री हमारे पास है, equation for position and velocity. I repeat, पिछली इक्वेशन हमारे पास क्या थी, पोजीशन और टाइम के साथ रिलेशन। ये थर्ड इक्वेशन हमारे पास है पोजीशन और वेलोसिटी की रिलेशन। पिछली इक्वेशन पोजीशन और टाइम के साथ रिलेशन थी, यहाँ पर पोजीशन वेलोसिटी के साथ रिलेटेड है। तो इसका मतलब समझ लेते हैं, v square is equal to U square plus two A S. ये इक्वेशन आपके पास थर्ड इक्वेशन रहेगी। V यहाँ पर वही फाइनल वेलोसिटी है, u initial velocity है, plus two A S. A acceleration है, टू कांस्टेंट है और s यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो डिस्प्लेसमेंट टर्म है वो सिंगल पावर्ड है, यानी यहाँ पर लीनियरिटी है, एकदम से कोई चेंज नहीं आएगा इस केस में। ओके, तो ये इक्वेशन हमारे पास रहेगी थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। जो भी चेंज आएगा एकदम से वो वेलोसिटी में आएगा यहाँ पर, क्योंकि इनकी पावर स्क्वायर है। इनिशियल वेलोसिटी, जैसे कोई ऑब्जेक्ट है शुरुआत में रेस्ट पे रखा हुआ था, हमने उसको क्या किया, एक ठोकर लगा दी, मतलब किक किया उसको, तो एकदम से वेलोसिटी में चेंज आएगा। उस केस में हमारे पास ये इक्वेशन फॉलो होगी, क्योंकि वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी में एकदम से चेंज आया है। फाइनल वेलोसिटी दीवार से लग करके वो बॉल एकदम से रुक जाती है, तो वो भी एकदम से चेंज आया है, बहुत वेलोसिटी थी और एकदम हमने रोक दिया, फाइनल वेलोसिटी एकदम से कम हो गई है। तो ये इक्वेशन हमारे पास पोजीशन वेलोसिटी रिलेशन को शो करती है। ये तीन इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको हायर स्टडी में मैकेनिक्स पढ़नी है तो। मैकेनिक्स मोशन से जुड़े हुए जो टॉपिक हैं वो हम पढ़ते हैं मैकेनिक्स के अंदर।
आगे जैसे आप देख सकते हो कुछ ग्राफ दिए गए हैं, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ। यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट और टाइम के विद रिस्पेक्ट में एक वेरिएशन दी गई है। अलग-अलग टाइप के ग्राफ हैं। ग्राफ को देखते ही हमें आइडिया हो जाना चाहिए, पहले दो ग्राफ यूनिफॉर्म टाइप के हैं और दूसरे दो, तीसरा जो ग्राफ है वो नॉन यूनिफॉर्म टाइप का है। मैंने पहले भी आपको बताया था, जब डिस्प्लेसमेंट और टाइम एक दूसरे के साथ सिंगल पावर में रिलेटेड हैं तो एक यूनिफॉर्म टाइप का ग्राफ आता है। वो उसकी शुरुआत अलग-अलग हो सकती है। जैसे दूसरा डायग्राम देखें, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट की ऑलरेडी वैल्यू है, यानी ये ऑब्जर्वेशन जब ली गई है तो ऑब्जेक्ट ऑलरेडी कुछ मूवमेंट कर चुका है। पहले में मूवमेंट टाइम के साथ शुरू की है, दूसरे में मूवमेंट आफ्टर ए वाइल जो है ऑब्जर्वेशन स्टार्ट की गई है, जब वो ऑब्जेक्ट थोड़ा सा मूव कर चुका है। नॉन यूनिफॉर्म Motion में जो डिस्प्लेसमेंट और टाइम के साथ रिलेशन होती है, या तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट स्क्वायर पावर में होता है या टाइम स्क्वायर पावर में होता है, यानी एकदम से नॉन लीनियरिटी आ जाती है और उसकी वजह से ग्राफ एकदम से क्या होता है, या तो डिक्रीज हो जाता है या एकदम से क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। ये वेरिएशन हमारे पास आती है और इनमें बहुत इंपॉर्टेंट एक टर्म आती है जिसको स्लोप कहा जाता है। स्लोप मतलब कितना एंगल जो है एक ऑब्जर्वेशन में इन दोनों के बीच में बन रहा है। जैसे ये डायग्राम देखिए, इस डायग्राम के ऊपर हमने कोई भी दो पॉइंट ले लिए, एक एस वन पॉइंट और एक एस टू पॉइंट। उनके कोरस्पॉन्डिंग जो नीचे डैश लाइन से टाइम कोऑर्डिनेट के ऊपर ग्राफ बनेंगे वो टी वन और टी टू बनेंगे। तो यहाँ पर स्लोप यानी एंगल अगर हमें निकालना पड़ जाए, स्लोप का हिंदी में मीनिंग होता है ढलान। ढलान हमें निकालनी पड़ जाए, ग्राफ एकदम से कितना इंक्रीज हुआ है या कितना डिक्रीज हुआ है, वो ढलान होती है। Y intercept divided by X intercept. Intercept का मतलब होता है डिस्टेंस या फिर गैप कह सकते हैं इसको। ग्राफ कितना एक दूसरे को कट करते हैं। यहाँ पर वाई इंटरसेप्ट अगर हमें निकालना है तो एस वन और एस टू के बीच में कितना गैप है वो हम निकालेंगे, यानी S two minus S one. X intercept अगर हमें निकालना है तो T two minus T one करेंगे। तो ये जो रिलेशन आ जाती है S two minus S one divided by T two minus T one, और इसे हम वेलोसिटी से डिनोट करते हैं। ये आज के हमारे कुछ टॉपिक हैं। ये, ये दो तरह के न्यूमेरिकल इसमें आ सकते हैं। ये एक्चुअली आज का जो टॉपिक था वो टोटली न्यूमेरिकल बेस्ड था। एक जिसमें आपको इक्वेशन से की हेल्प से निकालने पड़ेंगे। जब आप दो तीन बार इन इक्वेशन को रिपीट करके लिखेंगे तो बहुत आसान लगेंगी। फिर ये दो तीन न्यूमेरिकल ट्राई करेंगे तो बहुत ईजी लगेंगे। आपकी बुक में ये न्यूमेरिकल है, आप ट्राई कर सकते हैं। और उसके बाद एक टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं जिनमें हम ग्राफ्स की बात करते हैं। ये ग्राफ दिए जाएँगे, टाइम या फिर कोऑर्डिनेट्स जो है उन पे वैल्यू दी जाएगी, जैसे वेलोसिटी और टाइम, डिस्प्लेसमेंट और टाइम, ये इस तरह से।
आपको पहचानना है किस तरह का ग्राफ है। और तीसरे में आपको स्लोप निकालने के लिए कहा जाएगा तो आपको इंटरसेप्ट निकालने आने चाहिए और उसकी हेल्प से आप उस ग्राफ का स्लोप निकालोगे। जैसे यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट और टाइम के विद रिस्पेक्ट में है तो रिजल्ट में हमारे पास आएगी वेलोसिटी। तो ये कुछ न्यूमेरिकल टाइप रहेंगे और मुझे उम्मीद है आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। All the best.